नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। मार्केट का एनालिसिस करेंगे दोस्तों कल के लिए। कल डेट होने वाली है आपकी थर्ड ऑफ अप्रैल और दिन रहेगा बुधवार का, Wednesday का। कल BANKNIFTY की वीकली एक्सपायरी है और तो शुरुआत हम लोग BANKNIFTY से ही करेंगे दोस्तों। एंड एक बार उससे पहले हम देख लेते हैं Disclaimer को। इसको समझना पढ़ना बहुत मैंडेटरी है। इसको बिना पढ़े मेरी वीडियो ना देखिए और इसको पढ़ने लिखने समझने के बाद ही आप मेरी वीडियो पे एनालिसिस पे आगे बढ़िए, जो कि एजुकेशन के पर्पस से है। ठीक है दोस्तों, टेलीग्राम पे तो आपको सब कुछ पता है, मैं लिख चुका हूँ। जो मुझे आखिरी में चीज़ समझ में आई थी, जो मैंने आपके साथ शेयर की थी आज मार्केट से कुछ ही देर में बंद होने से था, वो कि market is not bearish as per my reading, sideways होकर शायद एक दो दिन में तेज़ी करनी चाहिए इसको। ठीक है, आइए अब इसी चीज़ को जो दो चार चीज़ें मैंने शब्द जो लिखे हैं यहाँ पे लगभग दो बजे के आसपास, उसको मैं एनालिसिस के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करेंगे हम लोग BANKNIFTY से ही। ये है हमारे पास BANKNIFTY का चार्ट। देखिए, कुछ दो दिन पहले, कुछ लास्ट वीकेंड की बात आपको याद होगी, थर्सडे वगैरह, एक लेवल आपके साथ शेयर किया था फोर सेवन ज़ीरो सेवन ज़ीरो। ठीक है, अगर आप मेरा कंटिन्यूस एनालिसिस देख रहे हैं तो आपको ये लेवल मैंने शेयर किया था। और हाँ, जब भी मैं कोई बात कर रहा हूँ यहाँ पे कोई लेवल की आपके साथ डिस्कस कर, कुछ भी मेरे मुंह से लेवल निकल रहे हैं वो सब ट्रिगर बेसिस निकल रहे हैं। प्लीज़ कंफ्यूज मत होइएगा, पाँच minute candle close basis, पंद्रह मिनट कैंडल क्लोज बेसिस, इस प्रकार से कुछ कंफ्यूज मत होइएगा। ठीक है, तो BANKNIFTY का लेवल शेयर किया था फोर सेवन ज़ीरो सेवन ज़ीरो। इसके ऊपर BANKNIFTY के दो टारगेट हैं, पहला फोर सेवन फाइव डबल ज़ीरो, दूसरा फोर सेवन एट डबल ज़ीरो, जो कि जल्दी ही देखने को मिलने चाहिए। ठीक है, और तीसरा जो मुझे लगता है कि इसके पैरेलल यहाँ तक जाना चाहिए। ठीक है, ये नंबर आता है फोर एट टू डबल ज़ीरो। आप मेरा एनालिसिस पिछले एक दो दिन का निकाल के देखेंगे तो ये एनालिसिस आपको दिखेगा। अब हमने इसमें कहाँ तक देख लिया है, फोर सेवन सेवन डबल ज़ीरो के आसपास तक देख लिया है, इतना हम अचीव कर चुके हैं। बट मुझे लगता है अभी भी ये ऊपर जाने का ही दमखम रखता है। ठीक है, देखिए मोटा मोटा तो अगर आप समझेंगे चार्ट चल रहा है इस प्रकार से, जो बड़ी रेंज चल रही है वो चल रही है इस प्रकार से। ठीक है, एक बार नीचे, एक बार ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर की तरफ। तो क्या ये ऊपर की तरफ इधर टच करने आएगा?
ये है हमारे सामने सवाल। इस सवाल में हमने खोजनी है प्रोबेबिलिटी किस मूव की ज़्यादा है, देन उसके हिसाब से हमें बनाना है अपना क्या, ट्रेड प्लान। तो आइए उसी को डिस्कस करते हैं। प्रोबेबिलिटी इसी चीज़ की ज़्यादा है, तो आपको मेरे शब्दों से अंदाज़ा हो गया होगा अब तक जो टेलीग्राम पे मैंने लिखे हैं और जो वीडियो आपके साथ मैंने शेयर की अब तक, है ना। ये डेली चार्ट पे हम लगा रहे हैं। देखिए जब तक ये है पूरा का पूरा मामला बाय ऑन डिप्स, किसका, BANKNIFTY का, ठीक है। पहली चीज, अब ध्यान से सुनिएगा दोस्तों यहां से वीडियो, जब तक ये 47,000 के ऊपर है, जब तक ये इस लेवल के ऊपर है, अब यहां पे बात कर रहा हूं मैं क्लोजिंग बेसिस, ठीक है, शब्दों को चीजों को ध्यान से सुनिया करिए। क्लोजिंग बेसिस, जब तक ये इस लेवल के ऊपर है, ये सेल का घोड़ा नहीं है, मतलब इसमें सेल साइड का ट्रेड नहीं लिया जा सकता मेरे हिसाब से, एज पर माय रीडिंग। मैं इसको सेल कहीं से इसमें ट्रिगर नहीं करना चाहूँगा अभी तक, मतलब मुझे नहीं समझ में आ रहा कि इसमें कहीं से किसी प्रकार से सेल बनता है, ठीक है। ये कुछ इस प्रकार से इसमें फॉर्मेशन बननी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे कहीं पे जाके ये इसके बराबर में जाके कहीं रुकना चाहिए और इस प्रकार से कुछ चार्ट पैटर्न यहाँ पे डेवलप होना चाहिए। थोड़ा सा, थोड़ा सा साइडवेज है, पर भाई ये इसको ध्यान दीजिएगा, इस पैटर्न को क्रॉस करके गया है, ठीक है। ये कितने दिन थे यहाँ पे देखिए आप, one two three four five, forty seven thousand का जो लेवल था वो एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस का लेवल था, ये इससे क्रॉस नहीं हो रहा था। दूसरा, ये जो पूरा चैनल है, इसकी ये जो डॉटेड लाइन है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। तो ये जो दो चीजें ये पार करके ऊपर जाके टिक रहा है, ठीक है, भले ही साइडवेज हो, भले ही साइडवेज। देखिए इसने 47,000 इसी दिन क्रॉस किया था, किया था ना, किया था लास्ट वीक के थर्सडे को। उसके बाद इसने आज 47,700 आपको दिखा दिया है, है ना। पर आपको मार्केट थोड़ा हल्का फुल्का साइडवेज लग रहा है। साइडवेज में दोनों कैंडल ग्रीन कलर की हैं, दोनों कैंडल ग्रीन कलर की हैं और आज लो नहीं टूटा है, आज नया हाई देखने को मिला है। हाँ, क्लोजिंग हमें थोड़ा तो जरूर नीचे को देखने को मिली है। तो यहाँ पे जब तक ये इस लाइन के ऊपर है तब तक तो हमें कुछ ये समझने की जरूरत नहीं है कि क्या मैं मतलब गलत गाड़ी में बैठा हूँ या गलत ट्रेन में बैठा हूँ, ठीक है। मैं क्या एंटिसिपेट कर रहा हूँ, मैं यही एंटिसिपेट कर रहा हूँ।
या कह लीजिए नया एटीएच लग, लग सकता है भाई BANKNIFTY में। इस प्रकार से हमें कुछ देखने को मिल सकता है। कंडीशन इसकी पहली क्या है, 47,000 नहीं टूटना चाहिए क्लोजिंग बेसिस, ठीक है, इस व्यू के लिए। अब आ जाइए ट्रेड प्लान। मैं यहाँ 500 पॉइंट का थोड़ी ऐसा लेके बैठूंगा, है ना। ट्रेड प्लान मेरा क्या रहेगा, मुझे ट्रेडिंग किस प्रकार से करनी है। देखिए इसमें दो प्रकार से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला <clears throat> बी ऑन बाय साइड, अगर ये 47,500 के ऊपर रहता है तो इसके नीचे जाता है निकल जाइए, ठीक है, ये है पहला। दूसरा, अगर आपको कभी भी ये भाई 47,200 के आसपास मिले ना, डेफिनेटली बाय बनता है इधर। किस किस एसएल के साथ, 47,000 क्लोजिंग बेसिस एसएल के साथ। ये दो जगह बनती हैं, बाय की बनती हैं, बाय ही करना है BANKNIFTY में। हाँ, 47,000 के नीचे चला जाए तो यहाँ से आपका भाई ये 200 पॉइंट का एसएल हिट हो जाएगा, फिर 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 बाय में नहीं रहना, ठीक है। हालांकि मैं सेल का व्यू तब भी नहीं बोल रहा हूँ कि सेल कर दीजिए, ये भैया ये इस जोन में आके, हाँ फिर ये है कि यहाँ पे अटकेगा कितना, फिर 15 अप्रैल 20 अप्रैल तक कहानी खराब हो जाएगी ना, तो आपको मतलब कुछ नीचे का देखने को मिलेगा सीन सिनेरियो, ना ऊपर का, मार्केट प्रॉपर साइडवेज हो जाएगा। अगर ये इस खिचड़ी के अंदर एंटर होता है ये, तो फिर कोई ट्रेड नहीं बनने वाले। फिर इस प्रकार से कैंडल बना करेगी डेली, एक बार ऐसी, एक बार टटपूंजी ऐसी, ऐसे ऐसे, फिर कोई ट्रेड नहीं है, ठीक है। तो 47,000 के ऊपर रहना चाहिए सबसे पहली बात। और दो प्रकार से ट्रेडिंग हो सकती है, 47,500 के ऊपर रहे बी ऑन बाई साइड, या फिर आपको हल्की फुल्की गिरावट देखने को मिले और 47,200 के आसपास, 47,200 के आसपास BANKNIFTY मिले, तब इस एसएल के साथ आप बाई की गाड़ी में बैठ जाइए। टारगेट, पहला टारगेट 47,800, दूसरा टारगेट 48,100, तीसरा टारगेट 48,350 प्लस टेंथ अप्रैल तक, ठीक है। ये है BANKNIFTY. अब आ जाते हैं निफ्टी की तरफ, ठीक है। ये है दोस्तों निफ्टी। अब देखिए निफ्टी का चार्ट भी बुलिश है, है ना, लग रहा होगा आपको दो दिन से कुछ हुआ नहीं है। देखिए पहली चीज़ तो इसमें जो आपके साथ मैंने डिस्कस किया है कि बाईस पाँच सौ पच्चीस जब ये लेवल ट्रिगर हो उस दिन बाईस फोर सेवेंटी फाइव नहीं ट्रिगर होना चाहिए, तो ये ब्रेकआउट में ऊपर भाग जाएगा। ये ट्रिगर करके अगर नंबर ये वापस आके ट्रिगर हो जाता है, ठीक है, है ना, तो फिर उस दिन तेजी नहीं है भाई।
फिर उस दिन तेजी नहीं है, या तो मार्केट में सेलिंग आ जाएगी, ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली सेलिंग आती है, पर इस बार सेलिंग नहीं आई। और ये मैंने मैसेज आपको टेलीग्राम पे लिख दिया है कि भैया सेल मत करिएगा, मोमेंटम बुलिश है, ठीक है। तेजी होगी नहीं क्योंकि भैया ये नंबर ट्रिगर हो गया, ये है नंबर ताकत की, नंबर ट्रिगर हो गया तो तेजी नहीं होगी, ठीक है। हो सकता है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से मार्केट थर्सडे तक शायद टाइम पास करे, या हो सकता है कल ही तेजी कर दे, होनी तेजी है, ठीक है। जब तक इसमें 22175 ये नंबर सेव्ड है, ये कहीं से भी सेल का कैंडिडेट नहीं है। कौन सा नंबर? 22175। तो भाई मार्केट है, ठीक है, हो सकता है कल धराशायी हो जाए, हो सकता है कल 400-500 पॉइंट गिर जाए। तो सेल करने का जो नंबर है, कुल मिला के जो मैं कहानी आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, सेल करने का जो नंबर है वो मेरी लिस्ट में मेरे मैथमेटिक्स के हिसाब से ये है विद एस एल। अगर इसके नीचे जाता है तो 22225, जब तक यहाँ इसके नीचे नहीं है इस प्रकार से साइडवेज रहेगा ये कुछ दिन, और ऐसे करके एक तेजी होनी चाहिए 22,800 तक, ठीक है। ये है फिलहाल दिमाग में। अब निफ्टी में ट्रेड कैसे बने भाई, देखिए है प्रॉपर साइडवेज ये, कि जिस प्रकार की फॉर्मेशन में घुस चुका है, ठीक है। ये पैटर्न आपने देखे होंगे पहले भी, तो ये वाली जो लाइन है इस पे फोकस करिए, इसके ऊपर निकलेगा तो ये जो है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक इतने ऊपर के टारगेट बाबूजी ओपन हो जाएंगे, 500-600 पॉइंट ऊपर। ये पैटर्न जब ब्रेकआउट देगा। छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं एक बार हम, देखिए ये रहा, ठीक है, ये आपने खींच के रखना है, इसका ब्रेकआउट आना चाहिए। एक बार आर एस आई लगा के देखते हैं, और एस आई हम्म ठीक है, यहाँ भी कोई गड़बड़ नहीं है, ठीक है। ये है दोस्तों, और इसमें निकलेगा ये, इसको काटे बाईस चार सौ अस्सी, ये बाईस चार सौ अस्सी का लेवल बनता है, तो ऐसे हम मूव देख सकते हैं।
टू टू फोर एट्टी, ठीक है। तो ये है मोटा मोटा पैटर्न के हिसाब से। अदरवाइज मैं आपको सजेस्ट करूँगा प्रीमियम मीटिंग का शिकार हो जाएंगे आप, साइडवेज रहेगा मार्केट। सेव करिए अपने पैसे को, बचाइए। अब अब बाईस पाँच सौ पच्चीस ही ट्रेड कीजिए और देखिए उस दिन फिर ये लेवल नहीं ट्रिगर, ये लेवल ट्रिगर होता है तो सेल करना है कि नहीं करना है वो मैं टेलीग्राम पे आपको बताऊंगा, क्योंकि मार्केट का देखिए मार्केट को गिरना होता ना, मार्केट मंडे को इतना बड़ा गैप अप नहीं करता, वो तीस चालीस पॉइंट का गैप अप करता जो गिफ्ट निफ्टी दिखा रहा था। उसने गैप अप कितने पॉइंट का किया, एक सौ सत्तर अस्सी पॉइंट का गैप अप किया। तो मेरे ख्याल से गिरना तो नहीं है मार्केट को, और पैटर्न भी कुछ ऐसा ही बोल रहे हैं, ठीक है। बाकी मेरे नंबर हैं, थोड़ी आप इन सब चीज़ों को कितना गैप अप हो रहा है कितना कुछ हो रहा है, हमारे पास हमारे नंबर हैं। जब हमारे पास हमारे नंबर हैं तो हमारे नंबर अपने आप बता देंगे कि भाई सेलिंग हो रही है, बाइंग हो रही है। फिलहाल साइडवेज मार्केट है, इतना है। हाँ, BANKNIFTY पॉजिटिव जोन में है, ठीक है। H D F C bank देखिए आपको मैंने बाई बताया था, और जिस दिन H D F C bank इस लेवल को क्रॉस कर गया, लिख लीजिए पंद्रह सौ पचास भी जाएगा पोजिशनल, है ना, लिख लीजिए इस चीज़ को। आ गया है चौदह सौ बीस से कितना, फोर्टीन नाइन्टी के आसपास तो आ गया था आज ट्रेड, उसका टेलीग्राम पे ही है, दिखा देता हूँ मैं आपको। ये रहा H D F C bank above fourteen fifty two, expected level fourteen sixty, fourteen seventeen, fourteen eighty. और कब का है ये मैसेज, अट्ठाईस मार्च का, यहाँ पे, ठीक है। तो अब इसमें पंद्रह सौ दो को इसको क्रॉस करना है, पंद्रह सौ दो, फिफ्टीन हंड्रेड जीरो टू, ये इसने टापा अगर फिफ्टीन जीरो टू, यहाँ से असर डालेगा फोर्टीन डबल एट, ठीक है। पोजिशनल बेसिस पंद्रह सौ पचास के आसपास देखेगा। यहाँ पे भी जो चार्ट पैटर्न फिलहाल डेवलप है वो तेजी की तरफ ही इशारा कर रहे हैं दोस्तों, बट हो सकता है आपको ये थर्सडे तक कुछ भी ना मिले, हाथ में तंबूरा भी ना मिले, मार्केट हल्का सा और करेक्टिव फॉर्म में नीचे की तरफ आ सकता है इस प्रकार से, ठीक है। या फिर यहाँ जिस प्रकार से यूएस मार्केट वगैरह में गैप डाउन दिख रहा है, तो यहाँ खुलेगा तो वो फटाक से इस चैनल के अंदर घुस जाएगा, फिर साइडवेज हो जाएगा, इस प्रकार से हो सकता है। चलिए बाकी लाइव मार्केट में ही देखेंगे। फिलहाल मार्केट साइडवेज है, Nifty proper proper sideways to negative type में है, वो जब तक लेवल नहीं ब्रेक करेगा तो उसमें तेजी नहीं है, और उसका चार्ट पैटर्न भी बोल रहा है साइडवेज रह सकता है मार्केट, बट कहीं से भी सेल का सिग्नल नहीं है, बस ये मैं आपको बता देता हूँ। Thank you very much.